नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
दोस्तों, history के इस COMPILATION पीडीएफ के माध्यम से इस समय हम history को रिवाइज कर रहे थे और ancient indian history में ट्रेवल कर रहे थे। Ancient indian history में हमने जो शैव और भागवत धर्म वाला पोर्शन था उसमें इंटर किया था और भागवत धर्म के संस्थापक के तौर पे भगवान कृष्ण को देखा था, जो कि भगवान विष्णु के ही एक, एक अवतार है। और भगवान विष्णु के अवतारों में हमने दशावतारों का जिक्र देखा था, दशावतार टेम्पल का भी नाम सुना था। दश अवतार कौन-कौन से हैं ये जानना आवश्यक नहीं था, उसमें जो वाराह अवतार था उसका जिक्र किया गया था और गुप्त एम्पायर से उसको जोड़कर बताया गया था। ये कुछ चीजें हमने देखी। अब इसके बाद उसके आगे की जो कहानी है उसमें श्रीमद् भगवत गीता का जिक्र आएगा और उसके बाद हम शैविज्म की ओर मुड़ेंगे, तो उसे देखना शेष है। यह जो श्रृंखला आप देखते हैं यह ENGLISH MEDIUM की है। हिंदी माध्यम वाले, वाली अगर आप देखना चाहते हैं तो वह भी साथ में पैरेलल चल रही है। दोनों के जो वीडियोज हैं वो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप सर्च कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा। और अगर आप हमारे पेड कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर है, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं, फोन करके यहाँ पता कर सकते हैं। और ये जो फ्री वाला टेलीग्राम का ग्रुप है इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी सूचनाएँ हैं वो आपको लगातार मिलती रहती हैं। ये कुछ बातें हैं। और इसके अलावा जो ये वेबसाइट है इस पर भी आप विजिट कर सकते हैं। ये ब्लू कलर की जो लाइन है वेबसाइट है। इंडेक्स को अगर आप देखें तो इसमें हमारी इस समय जो लोकेशन है वो यहाँ पर है। शैव भागवत ये दोनों जो रिलीजन है इन्हें हमें देखना है। इसमें हम शैव से पहले भागवत को देख रहे थे, तो आइए वहीं चलते हैं। दोस्तों, जब महाभारत का युद्ध शुरू हुआ, कुरुक्षेत्र के मैदान में कौरवों और पांडवों की जो विशाल सेनाएं, सेनाएँ थीं, जिसमें कि पांडवों की सेनाएँ कम थी, मतलब संख्या में उनका सैन्य बल कम था और कौरवों के पास बहुत बड़ी सेना थी। तो इस प्रकार से जब आमने सामने युद्ध की तैयारी पूरी हो जाती है और आक्रमण की देर रहती है, तो ऐसे समय में अर्जुन जब पड़ोसी सेना पर यानी शत्रु की सेना पर निगाह डालते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि यहाँ तो कोई शत्रु है ही नहीं है, यहाँ तो सब अपने हैं, रिश्तेदार हैं, कोई भाई है, कोई मामा है, कोई सगा संबंधी है, कोई गुरु है। इस प्रकार से अलग-अलग लोग जो है यहाँ दिखाई देते हैं, जितने हैं सब परिचित हैं। और इस प्रकार के जो संबंधी हैं उनकी हत्या करके मुझे कौन सा पुण्य प्राप्त होगा। तो इसलिए ये कहते हैं कि मुझे विजय नहीं चाहिए, मुझे राज्य नहीं चाहिए, मैं जंगल में अपना जीवन यापन कर लूँगा, लेकिन इनका रक्त बहाना ये मेरे वश की बात नहीं है। और ये गांडीव रख देते हैं। और जब गांडीव रख के ये घुटना टेक देते हैं तो भगवान कृष्ण को लगता है कि मेरा जो मूल उद्देश्य है, धरती पर अवतरित होने का जो उद्देश्य है, वो तो यहाँ अधूरा रह जाएगा अगर अर्जुन जो है यहाँ आगे नहीं बढ़ते हैं तो। क्योंकि भगवान कृष्ण ने खुद हथियार न उठाने की सौगंध खाई थी, इस युद्ध में वो हथियार ग्रहण नहीं करेंगे ऐसा उन्होंने कहा था। और एक बार सिर्फ जो उनकी सौगंध है वो भंग होती है, लेकिन बाकी समय ये सारथी के रूप में ही रहते हैं।
तो ऐसी कंडीशन में ये खुद तो युद्ध कर नहीं सकते, युद्ध करना था अर्जुन को या बाकी पांडवों को ही, तो अगर वो हथियार डाल देते तो सब कुछ वहीं समाप्त हो जाता। तो ऐसे में भगवान कृष्ण ने उन्हें सचेत करने के लिए एक मोटिवेशन दिया। जैसे संदीप माहेश्वरी का आप लेक्चर सुनते हैं ना, मोटिवेशन स्पीच, तो वैसे ही यहाँ पर एक स्पीच दी जाती है और वो जो स्पीच है वो श्लोक के माध्यम से दी जाती है और वो श्लोक कर्म क्षेत्र की ओर आगे बढ़ने का, आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। वही है गीता का श्लोक और गीता की वाणी, जो कि महाभारत नामक महाकाव्य का हिस्सा है। वो महाभारत से अलग नहीं है, भले ही अलग पुस्तिका के रूप में उसे संकलित करके अर्थ सहित प्रकाशन होता हो, लेकिन वो महाभारत का एक अंश है। अब भगवान कृष्ण ने इस पूरे उपदेश के माध्यम से मतलब अर्जुन को यहाँ पर सचेत किया कि कर्म पर सिर्फ तुम्हारा अधिकार है, जो फल होगा उसका, जो भी परिणाम होगा वो मेरे हिस्से में आता है, उसकी तुम चिंता क्यों कर रहे हो। और ऐसा कहने पर, बार बार समझाने पर अर्जुन को वास्तविक स्थिति का ज्ञान होता है और एक बार फिर से वो सज्ज हो जाते हैं, सचेत हो जाते हैं। यहाँ पर जो कहा गया है उसको देखिए, यहाँ ये कहा गया है कि कर्म, भक्ति और जन्म, ये जो है ये इक्वल इंपॉर्टेंस रखते हैं गीता में। वैसे भी इसमें मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो कर्म और भक्ति ये महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इनका प्रबल स्थान इसलिए है क्योंकि ये दोनों मनुष्य के कर्म क्षेत्र हैं, अधिकार क्षेत्र हैं। इसके अलावा इंसान कुछ और कर भी नहीं सकता। और भी यहाँ कुछ चीजें कही गई हैं। Lord Krishna predicted the importance of all three, मतलब ये जो तीनों हैं इनकी इंपॉर्टेंस को प्रेडिक्ट किया है भगवान कृष्ण ने। जो गीता का श्लोक है उसमें, तो देखिए गीता के प्रत्येक श्लोक में यही बात कही गई है, बाकी तरीका अलग अलग है, ये अलग चीज है, मतलब अलग अलग माध्यमों उदाहरणों के जरिए समझाया गया है, लेकिन बात एक ही है। और सारांश जो है वो यही है कि कर्म पर सिर्फ तुम्हारा अधिकार है, कर्म मनुष्य का अधिकार क्षेत्र है, बाकी उसके अधिकार में कुछ नहीं आता। यहाँ श्लोक देख लीजिए, ये दो श्लोक हैं असल में, यहाँ तक एक है और ये दूसरा है, ये छठवें नंबर का है और ये सातवां है। इस प्रकार से इनका क्रम है। ये तो सर्वाणि कर्माणि मयि संयस मत्परा, इसके बाद अन्य नय योगेन मा ध्यायंत उपासने, ये एक श्लोक है। और दूसरा वाला जो है वो तेषा मा हम समुद्धरता मृत्यु संसार सागरात भवामी नचिरात पार्थ, पार्थ मतलब कौन? अर्जुन। मयावेशी चेतसाम, मयावेशी चेतसाम ये शब्द है, यहाँ पर संधि विग्रह करके आपको समझना पड़ेगा। दोनों ही श्लोकों में जो कर्म है, इसके अलावा जो भक्ति है और इसके अलावा जो जन्म है, उसका महत्व समझाया गया है और उसका उद्देश्य बताया गया है कि किस वजह से ऐसा ईश्वर ने जीव के लिए निर्धारित किया है। तो इतने गूढ़ दर्शन में हमें घुसने की आवश्यकता नहीं है, ये जस्ट एन एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया था। इसके बाद कुछ और चीजें हैं, यहाँ देख लीजिए नीचे। ये अद्वैत वेदांत के बारे में कहा गया है। तो अद्वैत वेदांत में शंकराचार्य ने एक्सेप्ट किया है, शंकराचार्य का जो अद्वैतवादी दर्शन है उसके संबंध में कहा जा रहा है, तो वो एक्सेप्ट करते हैं कि ब्रह्मा एज ओनली ट्रुथ, जो ब्रह्म है वह एकमात्र सत्य है। बोथ वेदांत एंड विशिष्ट द्वैत, विशिष्ट द्वैतावाद या विशिष्ट द्वैत, ये जो दोनों सिद्धांत हैं, ये दोनों यहाँ पर सुपरमेसी किस चीज की दिखाते हैं? भक्ति की दिखाते हैं, यानी डिवोशन टुवर्ड्स गॉड, मतलब ईश्वर के प्रति जो पूर्ण समर्पण है, यानी भक्ति की पराकाष्ठा है, उसका समर्थन करते हैं। इसके बाद मीमांसा, मीमांसा जो है ये कर्म के सिद्धांतों पर आधारित है। मीमांसा की जो रचना है वो कर्म को बेस बनाकर की गई है। तो कहीं आप देखिएगा तो ब्रह्म को महत्व दिया गया है, कहीं पर भक्ति को महत्व दिया गया है। भक्ति को हर स्थान पर महत्व मिला है। ये जो भक्ति शब्द है ना, ये बहुत बड़ा और गहरा है, ये उतना हल्का नहीं है जितना कि हम लोग सोचते हैं। आजकल भक्त शब्द जो है वो एक दूसरे पर कटाक्ष करने के लिए राजनीतिक पार्टियां यूज करती हैं, लेकिन ये वो वाले भक्त नहीं है। भक्त का मतलब यहाँ पर पूर्ण समर्पण करने वाला जीव है, जो कि अपना सब कुछ अपने इष्ट के चरणों में डाल देता है, और ये बहुत बड़ी बात होती है, यहाँ तक कि अपना अहंकार भी। तो यहाँ जो मीमांसा है ये कर्म के सिद्धांत को सपोर्ट करती है। इसके बाद कुछ और चीजें हैं। ये है रथ यात्रा। तो रथ यात्रा एक प्रकार की तीर्थ यात्रा है, और तीर्थ यात्रा नहीं बल्कि ये शोभा यात्रा कहना इसको ज्यादा सही रहेगा। रथ यात्रा में होता क्या है, ये पुरी से हर साल निकाली जाती है, मतलब पुरी में हर साल इसे सेलिब्रेट किया जाता है, पुरी यानी उड़ीसा। और यहाँ पर जो शुक्ल पक्ष की स्थिति होती है, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष, ये महीने के दो पक्ष होते हैं। पक्ष का मतलब पंद्रह दिन का, इसे पखवाड़ा भी आप कहते हैं, और ये दो हिस्से होते हैं, पंद्रह पंद्रह दिन में बटे होते हैं। तो शुक्ल पक्ष जो है ये उजला पक्ष कहा जाता है, और जो कृष्ण पक्ष है ये अंधेरा पक्ष कहा जाता है। अब यहाँ पर जो शुक्ल पक्ष होता है किसका, आषाढ़ महीने का। आषाढ़ एक हिंदू महीना है, जैसे चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ और आषाढ़, ये कौन सा महीना है, चौथे नंबर का है। तो इस महीने में ये रथ यात्रा का आयोजन होता है, और ये कहाँ पर होता है, तो पूरी उड़ीसा में आयोजित होती है। और यहाँ पर ये दिया हुआ है कि with all due respect to Lord Jagannath. अब यहाँ पर भगवान जगन्नाथ के सम्मान स्वरूप इस रथ यात्रा का आयोजन किया जाता है। और जगन्नाथ हैं कौन, तो ये भगवान कृष्ण है। और भगवान कृष्ण के साथ उनके बड़े भाई और उनकी बहन भी रहते हैं, यानी बलराम जी, जिन्हें कि बलभद्र कहा जाता है, और सुभद्रा। सुभद्रा कौन थी, ये भगवान कृष्ण की छोटी बहन थी जिनका विवाह अर्जुन के साथ हुआ था। और अभिमन्यु जो थे ये सुभद्रा के ही बेटे थे। तो इस प्रकार से ये तीनों लोग यहाँ पर रथ यात्रा में इष्ट के तौर पर देखे जाते हैं। और रथ को खींचने वाले कोई हाथी घोड़े नहीं होते हैं, बल्कि जो जनता होती है वही श्रद्धा स्वरूप रथ को खींचती है। काफी भव्य रथ यात्रा होती है। तो ये चीजें हैं। अब इसके बाद यहाँ जो बलराम को का शब्द है उसको बलभद्र इस्तेमाल किया गया है, और सुभद्रा को आप जानते ही हैं। ये कुछ बातें हैं भगवान कृष्ण से संबंधित। Major temples related to Vaishnavism, कुछ प्रमुख मंदिर जो कि वैष्णववाद से जुड़े हुए हैं, यहाँ देख लीजिए। पहला तो जगन्नाथ टेम्पल है, पुरी, ये पुरी का है, उड़ीसा वाला क्षेत्र। इसके बाद दशावतार को आपने देखा ही। दशावतार टेम्पल है कहाँ पे, तो ये देवगढ़ में, यानी उत्तर प्रदेश का हिस्सा है। विष्णु टेम्पल ये तिगवा का है। इसके बाद विष्णु टेम्पल ये अरान का है। तो दो जगह विष्णु मंदिर है, ये तिगवा और अरान, ये कहाँ के हैं, मध्य प्रदेश के हैं। इसके बाद द्वारिकाधीश टेम्पल ये मथुरा में है। द्वारिकाधीश किसको कहा जाता है, भगवान कृष्ण को कहा जाता है। जरासंध के आक्रमणों से बचने के लिए उन्होंने क्या किया, अपनी राजधानी को मथुरा से हटाकर द्वारिका ट्रांसफर किया।
मतलब द्वारिका नाम का एक नया नवेला नगर ही बसा दिया विश्वकर्मा ने रातों रात, और सारे जितने भी मथुरा और वृंदावन के वासी थे उन्हें उठाकर वहां पहुंचा दिया गया, मतलब नींद की अवस्था में ही। जब वो जगते हैं तो अपने आप को एक नए नगर में पाते हैं। तो इस प्रकार से गुजरात में समुद्र तट के किनारे बसा हुआ नगर था, जिसमें से कि आधा से ही, मतलब आधा से अधिक जो हिस्सा है वो समुद्र निगल जाता है बाद में, जल स्तर बढ़ता है। तो वो अलग चीज है। द्वारिकाधीश टेम्पल ये है कहाँ पे? मथुरा में है। और द्वारिकाधीश टेम्पल एक गुजरात में भी है। तो दो नाम है, मतलब नाम एक ही है, दो टेम्पल है। ये आप देख रहे हैं। आगे चलते हैं, रिलीजन रिलेटेड टू शिव। अब यहाँ पर शिव के बारे में कहा जा रहा है। अभी तक भगवान विष्णु को आपने देखा, अब भगवान शिव को देखिए। तो शिव के बारे में कहा जा रहा है कि उनसे जुड़ा हुआ जो धर्म है उसे शैव धर्म कहा जाता है। और the worshipper of Shiva were called Shaiva. जो शिव के वर्शिपर हैं यानी शिव के उपासक हैं वो शैव कहलाते हैं। Shaiva is oldest religion in India. और शैव धर्म जो है ये भारत में सबसे प्राचीनतम है, वैष्णववाद से भी पुराना है, जो लिखित प्रमाण है उसके हिसाब से। It is related to pre historic age. और इसका संबंध किससे है? प्री हिस्टोरिक एज से है। सोच लीजिए ये कितना पुराना है। प्री हिस्टोरिक एज यानी आज की बात नहीं है, काफी समय पहले। पीपल ऑफ इंडस वैली, जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे, आपने देखा है कि वो पशुपति की उपासना करते थे। एक जो चित्र है पशुपति का वो प्राप्त होता है। तो यहाँ कहा गया है कि people of Indus valley worship Shiva. The proof of this was stamp from Mohenjodaro. Mohenjodaro से जो मुहर प्राप्त हुई है उस पर पशुपति शिव की जो आकृति है उसको उकेरा गया है। वो योगी के रूप में है, यानी योग मुद्रा में बैठे हुए हैं। On the head of yogi there was trishul like jewellery. मतलब जो योगी ध्यान मुद्रा में इस मुहर पे अंकित किया गया है या उत्कीर्ण किया गया है, उसके सिर पर त्रिशूल जैसी आकृति है, असल में तीन सींग जैसी आकृतियां दर्शाई गई हैं। त्रिशूल कैसा होता है? उसमें तीन शूल यानी तीन कांटे इस प्रकार से होते हैं और नीचे एक दंड होता है जिससे कि उसको पकड़ा जाता है। तो इस प्रकार का कुछ जो स्ट्रक्चर है वो उसके सिर पर दिखाई देता है, जो कि योगी है, ये कहा गया है। और इसके तीन चेहरे हैं यानी तीन फेस हैं, तो त्रिमुखी ये है और तीन सींग वाला है। तो इस प्रकार के एक पुरुष की आकृति वहां उत्कीर्ण है। अब ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि वो पशुपति हैं या शिव हैं, लेकिन इतिहासकारों का ऐसा अंदाजा है कि वो भगवान शिव ही हो सकते हैं। और ये मिला कहाँ से है? तो मोहनजोदड़ो से मिला है, एक स्टाम्प पर से। इसको याद रखिएगा। इसका मतलब यह है कि ये प्री हिस्टोरिक एज से ही व्याप्त धर्म है, शैव धर्म जो है। ये शैव धर्म और भागवत धर्म ये कुछ अलग नहीं है, ये हिंदू धर्म की ही ब्रांचेस हैं। इसके बाद मार्शल, मार्शल महोदय जो है ये इसे रिलेट करते हैं लॉर्ड शिव से। यहाँ आपने देखा ना कि स्टाम्प प्राप्त होता है। अब स्टाम्प पे ये नहीं लिखा है कि ये शिव हैं, तो इन्हें शिव के रूप में मान्यता देने वाले कौन है? ये मार्शल महोदय, जो कि एक इतिहासकार थे। In Rigveda Shiva has been called Rudra. Rigveda में जो कि सबसे प्राचीनतम ऐतिहासिक साक्ष्य है, अभिलेखीय साक्ष्य है पौराणिक रूप में, इसमें शिव को रुद्र के रूप में मान्यता दी गई है। Who was famous for his ferocity, जो कि अपने क्रोध के लिए फेमस थे। रुद्र शब्द कहाँ से बना हुआ है? रौद्र से बना हुआ है। रौद्र का मतलब है एकदम प्रचंड गुस्से में।
तो यह जो प्रभु है ये अक्सर गुस्से में ही रहते थे, क्रोधित रहते थे, हालांकि इन्हें आशुतोष भी कहा जाता है। ये शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। आशुतोष मतलब क्या? जल्दी खुश होने वाला। तो इन्हें खुश करना भी आसान है और नाराज करना भी आसान है। ये कब बिगड़ जाएंगे कुछ भरोसा नहीं है, और बिगड़ते हैं तो फिर क्या होता है ये लोग जानते ही हैं। तीसरी आंख खुल गई तो फिर सोचिए ही मत। तो यहाँ पर रुद्र के नाम, नाम से इनका उल्लेख प्राप्त होता है। इसके बाद कुछ और चीजें हैं। Rudra has been called god of the universe. यहाँ पर कुछ बातें कही गई हैं। तो रुद्र के बारे में कहा गया है कि ये गॉड ऑफ यूनिवर्स है, यानी ब्रह्मांड के देवता हैं। और ऐसा कहाँ पे कहा गया है? जो, अ, शतरुद्रीय मंत्र है उसमें कहा गया है। और ये शतरुद्रीय मंत्र कहाँ मिलता है? ये वाजसनेयी संहिता से प्राप्त होता है। जो संहिता ग्रंथ है उसमें इसका उल्लेख किया गया है। और वाजसनेयी संहिता ये किससे जुड़ा हुआ है? तो ये वेदों से जुड़ा हुआ है। जितने संहिता ग्रंथ हैं या जितने भी बाद के ग्रंथ रचे गए हैं, जितने भी बाद के वैदिक टेक्स्ट रचित हुए हैं, कंपोज किए गए हैं, वो सब वेदों से रिलेट करते हैं। इसके बाद कुछ और बातें कही गई हैं, इन्हें भी देख लीजिए। इन अथर्ववेद, अथर्ववेद में ऐसा कहा गया है कि he has been called Pashupati. Atharvaveda में इन्हें पशुपति के श-, का शब्द जो है इनके लिए उल्लिखित किया गया है। इसके अलावा भव कहा गया है, भूपति कहा गया है। इस प्रकार के जो शब्द हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। भव और भवानी, भवानी जो है ये माता पार्वती के लिए यूज किया गया है और भव शब्द जो है ये भगवान शिव के लिए यूज किया गया है। इसके अलावा इन्हें पशुपति कहा गया है और भूपति भी कहा गया है। ये शब्द भी इनके लिए यूज होता है। और भी बहुत सारे हैं। ईटीसी का मतलब है कि इतने ही नाम नहीं है, और भी। आगे चलते हैं। महाभाष्य जो है, महाभाष्य किसके द्वारा लिखा गया है? पतंजलि के द्वारा लिखा गया है। इसमें इस बात का खुलासा किया जाता है कि जो सेकेंड सेंचुरी थी, मतलब दूसरी शताब्दी थी, उसमें शैव का जो, अ, शैव जो होते थे ये आइडल वर्शिपर होते थे, मतलब ये मूर्ति पूजा करते थे, ये मूर्ति पूजक होते थे, ऐसा उल्लेख है। इसके अलावा various name of Shiva were mention in Mahabhashya, और जो महाभाष्य है पतंजलि का, उसमें भगवान शिव के विभिन्न नामों का वर्णन किया गया है। ये खास बात है, यानी इनके पर्यायवाची प्राप्त होते हैं। कौन कौन से नाम है तो नीचे दिया हुआ है, अगला पैराग्राफ देखिए। सम इंपॉर्टेंस वर, माफ कीजिएगा, सम इंपॉर्टेंट वर, यहाँ से कुछ जो महत्वपूर्ण है वो दिए हुए हैं। रुद्र है, महादेव है, गिरीश है। रुद्र, महादेव, गिरीश। रुद्र शब्द जो है ये ऋग्वेद में भी उल्लिखित है, महादेव शब्द वहां नहीं मिलता है, ये यहाँ उल्लिखित है। इसके अलावा गिरीश, गिरी मतलब क्या होता है? पर्वत, और ईश मतलब भगवान, तो पर्वत के भगवान, तो भगवान शिव कहाँ रहते हैं? कैलाश पर्वत पे, तो इसलिए इन्हें गिरीश कहा जाता है। इसके बाद भव, सर्व, और इसके अलावा त्रयंबक, त्रयंबक शब्द जो है ये भी भगवान शिव के लिए ही यूज किया जाता है। और भी बहुत सारे वर्ड हैं जो कि यहाँ उल्लिखित हैं। On the coin of Kushan ruler, Kushan शासक जो थे उनके सिक्कों पर द फिगर ऑफ शिव, इसके अलावा उर्सभा एंड त्रिशूल वर मार्क्ड। जो कुषाणकालीन शासक थे, मतलब कनिष्क के समय का जो दौर है उसके बारे में कहा जा रहा है, तो कुषाण वंशीय शासकों के जो सिक्के होते थे उन पर भगवान शिव का फिगर ये अंकित होता था। इसके अलावा उदयगिरी जो गुहा लेख है उसमें ये दिखाया गया है कि वीरसेन, वीरसेन कौन है? The prime minister of Chandragupta द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय क्या का ये प्रधानमंत्री है, had built a Shiv cave, ये एक शैव केव का या शिव केव का मतलब गुफा का निर्माण करवाता है एट उदयगिरी हिल, उदयगिरी की पहाड़ियों पर। In the time of Kumaragupta, Kumaragupta के समय में शिव Shivling was establish in Khoh. Khoh जो है एक स्थान है। एंड इसके अलावा और जो है कर्मदंडा, ये दो स्थान है यहाँ पर जो शिवलिंग है उसकी स्थापना की जाती है। शिवलिंग को संसार का या पूरे ब्रह्मांड का प्रतीक मतलब केंद्र माना जाता है। तो इस प्रकार से इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है। ये खोह और इसके अलावा जो कर्मदंडा है वहां पर होती है। किसके द्वारा होती है ये महत्वपूर्ण है, तो ये कुमार गुप्त के द्वारा की जाती है। इस प्रकार से आगे चलते हैं। Shaiva temple was built in Bhumra and Parvati temple. Shaiva temple जो है ये भूमरा और पार्वती, माफ कीजिएगा, यहाँ पे जो शैव टेम्पल है ये भूमरा में स्थापित किया जाता है। और इसके अलावा पार्वती टेम्पल, माता पार्वती जो कि भगवान शिव की अर्धांगिनी थी, इनका जो टेम्पल है ये नचना कुठार से प्राप्त होता है। नचना कुठार का जो पार्वती मंदिर है ये काफी प्रसिद्ध है और ये किस समय का है, तो ये गुप्त पीरियड का है। गुप्त शासकों के समय में ये दोनों ही बनवाए गए हैं, भूमरा का शिव मंदिर और नचना कुठार का पार्वती मंदिर। आगे चलते हैं। Kalidas praise Shiv's glory in Kumar Sambhava. Kumar Sambhava नाम का जो ग्रंथ है कालिदास का, कालिदास एक महान कवि थे और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नौ रत्नों में से ये एक थे। तो इनके द्वारा भगवान शिव के वैभव को, भगवान शिव की जो पूरी शान शौकत थी उसको दर्शाया गया है। कहाँ पर? तो इनके ग्रंथ कुमार संभव में। The famous Kandariya Mahadev temple, जो कंदरिया महादेव मंदिर है काफी प्रसिद्ध है, ये कहाँ पे है? खजुराहो में है। ये बिल्ड किया गया है चंदेल शासकों के द्वारा, यानी चंदेल रूलर्स जो थे उनकी भी शैविज्म में आस्था थी। ड्यूरिंग द राष्ट्रकूटास, राष्ट्रकूटों के समय में the famous Kailash temple of Ellora was built. जो प्रसिद्ध कैलाश टेम्पल है एलोरा का, दंतीदुर्ग का नाम आपने पीछे देखा है, तो उनके समय में ये जो एलोरा का टेम्पल है ये डेवलप किया जाता है। The propagation of Shaiva religion was done by Nayanar. जो नैनार संत हैं उनके द्वारा ये जो प्रोपिगेशन है शैविज्म का, ये साउथ इंडिया में प्रोपिगेट किया जाता है, मतलब इसे फैलाने का काम किया जाता है। नैनार संत वर 63, नैनार साधुओं की संख्या कितनी है? तिरसठ है, जबकि पीछे आपने अलवारों की संख्या देखी वो सिर्फ बारह थे, तो यहाँ संख्या में बहुत बड़ा अंतर है, डायरेक्ट लगभग पांच गुने का अंतर है। खैर, अब इसके बाद ये तिरसठ थे संख्या में, और उसमें से जो कुछ महत्वपूर्ण है, सभी का नाम यहाँ लिखना संभव नहीं है क्योंकि साठ है संख्या में, आप सबको याद नहीं कर सकते। जो इंपॉर्टेंट है जैसे कि तिरुज्ञान है, इसके अलावा सुंदर आ, मुर, आ, सुंदर मूर्ति है, इसके अलावा जो अगले हैं वो संबंदर है, अपार है, इस प्रकार से बहुत सारे नाम हैं, ये सब रिमार्केबल है जिनको यहाँ उल्लिखित किया गया है। इसके बाद चोल रूलर जो थे, चोल शासक थे साउथ इंडिया के, उनके बारे में अगर कहा जाए तो were the exclusive worshipper of Shiva. ये शिव के मतलब काफी समर्पित वर्शिपर थे या भक्त थे, अनन्य भक्त के तौर पे देखे जाते थे। चोल रूलर राजा राज फर्स्ट, ये जो राजा राज प्रथम है, ये चोल शासक है, ये क्या करता है, राज राजेश्वर टेम्पल का निर्माण करवाता है जो कि तंजोर में है, और ये किसका मंदिर है, ये शिव का मंदिर है। इसके बाद कुलोतुंग प्रथम का नाम आता है, was the staunch follower of Shaiva religion. यह जो था ये शैव धर्म का काफी पक्का कट्टर फॉलोअर था।
यहाँ आप आगे इसके बारे में देख सकते हैं। He was overthrown the statue of Vishnu establish at Chidambaram temple. अब यहाँ देखिए कट्टरता का मतलब क्या होता है। कट्टरता का मतलब ये होता है कि हम जिस चीज को मान रहे हैं उसी को मानेंगे और किसी चीज को वहाँ जड़ जमाने नहीं देंगे। अगर कोई चीज जड़ जमाती भी है तो इसको हम यहाँ पर उखाड़ कर फेंक देंगे। और इसी के चलते यहाँ पर कुलोतुंग ने क्या किया, माफ कीजिएगा अभी बीच में एक ऐड ने परेशान किया था, वो मिड लाइफ का ऐड था, सॉरी फॉर दिस। यहाँ देखते हैं तो इसने क्या किया, भगवान विष्णु का जो मंदिर था, चिदम्बरम मंदिर था, वहाँ से भगवान विष्णु की प्रतिमा को उखड़वा कर पानी में फेंकवा दिया। देख रहे हैं, इसको समुद्र में फेंकवा देता है और उसके स्थान पर शिव की प्रतिमा को स्थापित करता है। ये कुलोतुंग का काम है। ऐसा ही आप जो शशांक है उसका भी देखेंगे, शशांक भी शैव मतावलंबी था और वो बोधि वृक्ष को ही कटवा के गंगा में फेंकवा देता है, उसके स्थान पर नया बोधि वृक्ष ये रोपा जाता है। इसी क्रम में ट्वेल्व ज्योतिर्लिंग्स, जो द्वादश ज्योतिर्लिंग है, related to Shaiva religion are situated in different part of country. अब ये जो द्वादश ज्योतिर्लिंग है ये मतलब देश के कंट्री सब शब्द जो है ये भारत के लिए यूज किया गया है, तो इसके डिफरेंट पार्ट्स में सिचुएट करते हैं। These are Somnath. अब कौन कौन से द्वादश शिवलिंग है, मतलब ज्योतिर्लिंग का मतलब क्या, ये मुख्य ज्योतिर्लिंग शिवलिंग के तौर पे है, ये शैव मंदिर है, केंद्र है। तो सोमनाथ है पहला, यहाँ आप देख रहे हैं कहाँ पे है, गुजरात में है। इससे इस्लामिक आक्रमणकारियों का जो संबंध है वो जुड़ा हुआ है, इसे नष्ट करने का प्रयास बार बार हुआ है। इसके बाद नागेश्वर है, ये द्वारिका के पास है, इसे आप देख रहे हैं। इसी क्रम में ये द्वारिका वाला क्षेत्र आपने देखा। इसके बाद केदारनाथ है, केदारनाथ कहाँ है ये बताने की आवश्यकता ही नहीं है। विश्वनाथ कहाँ है ये भी बताने की आवश्यकता नहीं है, इसका जो पूरा शिखर है वो सोने का बना हुआ है, काशी में है। इसके बाद वैद्यनाथ है, इसी क्रम में जो महाकैलाशेश्वर है ये उज्जैन में है। इसी क्रम में और भी है, उमा, यहाँ आप देख सकते हैं ओंकारेश्वर है, ये शब्द जो है ये ओंकारेश्वर है। तो ओंकारेश्वर जो ज्योतिर्लिंग है ये कहाँ, मध्य प्रदेश में है। इसके बाद भीष्मेश्वर है, इन्हें भीमेश्वर भी कहा जाता है, ये नासिक में है। इसी में त्रयंबकेश्वर है, त्रयंबकेश्वर जो ज्योतिर्लिंग है ये नासिक में है। और देख लीजिए घुष्मेश्वर है, इसके बाद मल्लिकार्जुन है, मल्लिकार्जुन जो ज्योतिर्लिंग है ये आंध्र प्रदेश में है। और रामेश्वरम ये आप जानते ही हैं कहाँ पर है, नाम से स्पष्ट है। तो इस प्रकार से ये ज्योतिर्लिंग जो है ये स्थापित हुए हैं, ये मूल है, मतलब ये बारह अंश हैं जो कि भगवान शिव से ही अलग हुए हैं, बाकी जितने बने हैं वो प्रतिरूप हैं। ये हम देख रहे हैं। There are four Shaiva sect mention in Vamana Purana. जो वामन पुराण है उसमें चार जो शैव सेक्ट हैं उनका मेंशन किया गया है। और ये कौन कौन से हैं, तो शैव है, पाशुपत है, कापालिक है और कालामुख है। ये संप्रदाय हैं जो कि शैविज्म से जुड़े हुए हैं। कौन कौन सा है, तो एक तो शैव है खुद, और उसके अलावा पाशुपत है, कापालिक है और कालामुख है। Pashupat community was originated in second century BC according to Purana. मतलब यहाँ पर यह कहा गया कि जो पाशुपत कम्युनिटी थी, इनमें जो पाशुपत संप्रदाय था उसका ओरिजिन कब है, ये सेकेंड सेंचुरी में होता है, यानी दूसरी शताब्दी में होता है, काफी पहले। According to Purana the sect was founded by ब्रह्मचारी नेम लकुलीश या लकुली। यह जो सेक्ट है पाशुपत सेक्ट, ये एक ब्रह्मचारी के द्वारा, पुराणों में ऐसा उल्लिखित है कि एक ब्रह्मचारी जिसका नाम लकुलीश या लकुली था उसके द्वारा ओरिजिनेट किया जाता है, तो ये काफी पुराना है। The follower of this sect consider Lakulish as a incarnation of Shiva या शिव, मतलब यहाँ पर लकुलीश को शिव के अवतार के रूप में इस धर्म को मानने वाले जितने भी अनुयायी हैं वो पूजते हैं। The devotee of Kapalik sect, अब जो कापालिक संप्रदाय है उसके बारे में कहा जा रहा है, तो devotee of Kapalik sect worship Bhairav. यह जो कापालिक संप्रदाय के लोग हैं ये भैरव की उपासना करते हैं, एज एन, माफ कीजिएगा, as an incarnation of Shiva and worship him, मतलब ये शिव की उपासना करते हैं और शिव की उपासना किस रूप में करते हैं, भैरव के अवतार में करते हैं और उन्हीं की वर्शिप करते हैं। The follower of this philosophy use to eat meat. अब इस फिलॉसफी को मानने वाले शैविज्म में जो कापालिक लोग हैं वो क्या करते हैं, ये मांस खाते हैं और जो शमशान की राख है, जो शव से निकली हुई राख होती है, उसको अपने शरीर पर लगाते हैं और ये नरमुंड धारण करते हैं, नरमुंड को अपने हाथ में या अपने गले में धारण करते हैं, मतलब ये पूरी तरह से औघड़ वाली स्थिति में रहते हैं। ये पूरी तरह से शमशान साधक होते हैं, शमशान में ये साधना करते हैं एकांत में, और वहाँ पर ये जो रक्त और मांस होता है उसका सेवन करते हैं, सुरा सुंदरी में विश्वास करते हैं, इस प्रकार की चीजें हैं। इसके बाद वासव के बारे में कहा गया है, तो Vasava is considered the founder of Lingayat sect of Shaivism. ये जो वासव है इनके बारे में कहा जा रहा है कि ये लिंगायत सेक्ट के फाउंडर थे और ये भी शैविज्म से ही जुड़ा हुआ है। A new sect of Shaivism develop in Kashmir. और ये जो लिंगायत सेक्ट है ये कहाँ पर डेवलप होता है, तो इसका जन्म होता है कश्मीर में। आपने पीछे चार ही देखे हैं, लेकिन यहाँ पर ये पांचवा पैदा हो जाता है। This sect was purely philosophical और नॉलेजेबल। यह जो सेक्ट था ये पूरी तरह से दार्शनिक या ज्ञान केंद्रित था। Nath Panth sect was started by Matsyasen, माफ कीजिएगा Matsyendranath at the end of tenth century believing Shiv as Adinath. अब यहाँ पर जैन धर्म को थोड़ा सा नाथ सेक्ट मतलब आदिनाथ और जो तीर्थंकर है उनको यहाँ पर शिव से जोड़कर देखा जा रहा है। तो देखिए मत्स्येंद्रनाथ ये जो है ये क्या करते हैं, नाथ पंथ सेक्ट को स्टार्ट करते हैं। और ये जो नाथ पंथ सेक्ट है इसमें क्या होता है, शिव को आदिनाथ के तौर पर यहाँ टेंथ सेंचुरी तक बिलीव किया जाता है, मतलब उन, उनको आदिनाथ का एक अवतार माना जाता है या आदिनाथ को शिव का अवतार माना जाता है, दोनों ही बातें हो सकती हैं। Baba Gorakhnath had promote his sect in tenth and eleventh century. अब जो बाबा गोरखनाथ हैं वो दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में इस सेक्ट को प्रमोट करते हैं, प्रमोट करने का काम करते हैं। और गोरखनाथ जो पीठ है वो कहाँ पर है, गोरखपुर में है, और उसी में है योगी आदित्यनाथ जो कि इस समय राजनीति में उतर आए हैं। तो ये चीजें हैं। अब इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर मेजर टेम्पल जो शैविज्म से रिलेट करते हैं उसको देख लीजिए। एक तो राजेश्वर टेम्पल है जो कि तंजोर में है। राजेश्वर मतलब जो प्रथम था उसके द्वारा इसे स्थापित किया गया था। दक्षिण भारत का ये है तंजौर वाला क्षेत्र, स्थान याद रखिएगा। इसके बाद शिव टेम्पल है भूमरा का।
इसके बाद नटराज टेम्पल है, ये चिदम्बरम में है। चिदम्बरम वही क्षेत्र है जहाँ पर शिव की मूर्ति को स्थापित करने के लिए भगवान विष्णु की मूर्ति को उखड़वा के समुद्र में फेंकवा दिया गया था। मतलब यहाँ कट्टरवाद जो है उसको प्रदर्शित किया गया था। इसके बाद जो अगला है वो विरूपाक्ष टेम्पल है, ये हम्पी में है, कर्नाटक वाला क्षेत्र। इसके बाद विश्वनाथ टेम्पल ये वाराणसी में है। याद रखिएगा वाराणसी में दो विश्वनाथ मंदिर हैं, एक नया बना हुआ है और एक प्राचीन कालीन है। तो जो ज्योतिर्लिंग में गिना जाता है वो प्राचीन वाला है। और पुरानी जो काशी नगरी थी, जिसे कि हम प्राचीन महाजनपद काशी के रूप में देखते हैं, वो उसी पुराने विश्वनाथ मंदिर के चारों ओर डेवलप हुई थी। बाद में जब जनसंख्या बढ़ती है तो शहर का विस्तार होता है और आसपास के क्षेत्र भी उसमें मर्ज होने लगते हैं। आपने जो जनसंख्या के विस्तार का सिद्धांत है उसको पढ़ा होगा। तो इस वजह से वाराणसी का आज इतना विस्तार हो गया है कि सारनाथ जैसे जो क्षेत्र है और संकट मोचन सब उसमें मर्ज है, बल्कि और फैलता जा रहा है। आसपास के जो जिले हैं उनकी सीमाओं को टच कर रहा है। लेकिन पहले के समय में उसका जो दायरा था वो विश्वनाथ मंदिर के चारों ओर ही फैला हुआ था। और विश्वनाथ टेम्पल की खासियत क्या है कि वो पूरा सोने से ऊपर से मढ़ा हुआ है, ये है। तो ये मेजर टेम्पल्स हैं, इन्हें आप देख रहे हैं। आगे चलते हैं, the people of Shakta sect. अब यहाँ पर शैव और भागवत के बाद जो शाक्त सेक्ट है उसके बारे में देख लीजिए। ये जो पीपुल होते हैं जो कि शाक्त सेक्ट के वर्शिपर होते हैं, ये गॉडेस शक्ति की उपासना करते हैं। ये मातृसत्ता के पूजक होते हैं। और मातृसत्ता को, मातृसत्ता यहाँ पर कौन? शक्ति। शक्ति यानी देवी दुर्गा भी आप मान सकते हैं, देवी पार्वती भी मान सकते हैं। शैव धर्म has a close relationship with Shakta धर्म या शक्ति धर्म। शिव और शक्ति एक ही है तो क्लोज तो यहाँ होंगे ही। जब वो आपस में क्लोज है तो उनके जो अनुयायी हैं वो क्लोज क्यों नहीं होंगे? तो देखिए शक्ति का मतलब क्या? माता पार्वती। तो इसलिए ये जो शैविज्म वाले हैं ये इससे ज्यादा रिलेशनशिप में, मतलब क्लोज रिलेशनशिप में रहते हैं। और यहाँ देख लीजिए antiquity of Shakti religion also goes to pre historic age similar to Shaivism. मतलब इनके जो प्रमाण हैं शाक्त धर्म के जो साक्ष्य हैं, एविडेंसेस हैं, वो प्री हिस्टोरिक पीरियड में प्राप्त होते हैं, बिल्कुल शैविज्म की तरह। जैसे पशुपति शिव की प्रतिमा प्राप्त होती है, वैसे ही माता पार्वती या जो शाक्त धर्म है इससे संबंधित भी प्रमाण प्राप्त होते हैं। यहाँ आप कैसे इसे कह सकते हैं? तो इस प्रकार से कह सकते हैं, उसका भी उदाहरण दिया गया है। The worship of mother goddess, Matri Devi की जो उपासना है ये इंडस वैली सिविलाइजेशन जो थी उसमें काफी फेमस थी। मातृदेवी की मूर्ति जिसमें कि एक स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ एक पौधा जो कि प्लांट बाहर की ओर जनरेट हो रहा था उसको दर्शाया गया था। तो इस प्रकार से मातृ सत्ता को दर्शाया गया है और लोग इसकी उपासना करते थे, ऐसा माना जाता है। और number of statue of mother goddess have been found in excavation, मतलब जो एक्सकेवेशन हुआ है, खुदाई हुई है, उसमें बड़ी संख्या में इस प्रकार की मातृदेवी की प्रतिमाएं पाई गई हैं। मतलब कोई एक दो नहीं, अनेकों मिली। Vedic literature provide information about goddess like Saraswati, Aditi, Usha, Lakshmi etcetera. अब यहाँ पर जो गॉडेस है यानी देवियां हैं हिंदू धर्म में, उन्हें उल्लिखित किया गया है। जो वैदिक लिटरेचर है उनमें इनका प्रमाण मिलता है, जैसे कि सरस्वती है, अदिति है। अदिति कौन थी? ये देवताओं की माता थी। दिति और अदिति ये महर्षि कश्यप की दो पत्नियां थीं। दिति से उत्पन्न हुए जो पुत्र थे वो दैत्य कहलाए, जिन्हें कि आप राक्षस में गिनते हैं, लेकिन राक्षस दैत्यों की सिर्फ एक जाति है। दैत्य क्या है? पूरा एक समुदाय है। और उसके बाद उसी प्रकार से जो सुर थे यानी जो देवता थे, वो चूंकि अदिति से उत्पन्न हुए थे इसलिए उन्हें आदित्य कहा गया। अदिति से उत्पन्न जितने भी पुत्र थे उन्हें आदित्य कहा गया और उसी, उन्हीं आदित्यों में से एक थे भगवान सूर्य। तो इस प्रकार से मतलब देवताओं की माता कौन है? अदिति है, और राक्षसों की माता जो है वो दिति है। तो यहाँ पर अदिति को भी देवी के तौर पर पूजा जाता था। और भी कुछ है, जैसे सरस्वती देवी है, इन्हें आप जानते ही हैं। और भी बहुत सारी देवियां हैं, लक्ष्मी जी हैं, उषा है, ये सब जो है, उषा कौन है? ये प्रभातकालीन, प्रातःकालीन देवी है। लक्ष्मी जी को आप जानते ही हैं कि ये समुद्र की पुत्री थी, समुद्र मंथन जब होता है तो उसके अंदर से प्रकट होती हैं। तो ये चीजें हैं। और इसके बाद डिटेल जो डिस्क्रिप्शन है मदर, मदर गॉडेस या गॉडेस के महात्म्य का, मतलब उनकी महानता का, वो हमें महाभारत और पुराणों से प्राप्त होता है। मतलब देवियों का जिक्र अलग-अलग जो वैदिक टेक्स्ट है या रिलीजियस हिंदू धर्म से जुड़े हुए ग्रंथ हैं उनसे प्राप्त होता है। तो स्त्री को पूजा कर, मतलब स्त्री को उपासिका या उपासक के तौर पे यहाँ पूजने वाले लोग जो हैं वो स्त्री का अपमान करने में भी नहीं चूकते, ये चीजें दिखाई देती हैं। और हिंदू धर्म जो है यहाँ स्त्री की उपासना होती है शक्ति के रूप में, उसके बावजूद अपमान भी होता है। तो ये चीजें हैं, लोग जो पूजा में अपनाते हैं उसको अपने निजी जीवन में उतार नहीं पाते, सीधी बात यही है। आगे अगर बढ़े तो हम देखेंगे यहाँ मेजर टेम्पल जो कि शाक्त सेक्ट से जुड़े हुए थे। जैसे पीछे हमने भागवत धर्म से जुड़े हुए मंदिरों को देखा है, शैव धर्म से जुड़े हुए मंदिरों को देखा है, वैसे ही यहाँ पर जो शाक्त संप्रदाय है उससे जुड़े हुए मंदिरों को देख लीजिए। इसमें वैष्णो देवी टेम्पल है, वैष्णो देवी मंदिर आप में से बहुत लोगों ने दर्शन किए होंगे, जम्मू में है। इसके बाद अगला जो है वो विंध्यवासिनी देवी टेम्पल है, ये विंध्याचल में है, मिर्जापुर विंध्याचल वाला क्षेत्र, यहाँ पर देवी विंध्यवासिनी की प्रतिमा है। इसके अलावा सिर्फ यही नहीं है, उसके अलावा काली देवी की प्रतिमा है, काली खोह एक स्थान है, और उसके अलावा एक अष्टभुजा देवी है। तीनों लोगों को जब एक साथ दर्शन किया जाता है तब यहाँ त्रिकोण जो है वो सिद्ध होता है। मतलब अगर आप जाएंगे ना विंध्याचल तो वहां पर सिर्फ अकेला अगर विंध्यवासिनी देवी की का दर्शन करके अगर आप लौट रहे हैं तो आप अधूरा दर्शन कर रहे हैं। उसके साथ साथ कहा जाता है कि आपकी यात्रा तभी संपूर्ण मानी जाएगी जबकि आप जो अष्ट, अष्टभुजा देवी हैं उनका दर्शन कीजिए। बहुत लंबी सीढ़ियां हैं, हालांकि मैहर जितनी ऊंची नहीं है लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छी खासी सीढ़ियां चढ़ के आपको ऊपर जाना पड़ता है अष्टभुजा। और इसके अलावा काली खो, वहाँ पे काले मुंह वाले बहुत सारे लंगूर हैं, अगर आप सचेत नहीं रहेंगे तो आपका प्रसाद, माला फूल और उसके साथ जूता चप्पल भी छीन कर ले जाएंगे। और साथ में अगर आपने छीनने का उनसे प्रयास किया तो बदले में दो चार लाफे भी आपको पड़ जाएंगे। तो इस प्रकार की स्थिति है। कुल मिलाकर तीनों जो देवियां हैं, काली खो में काली देवी, अष्टभुजा देवी, आठ भुजाओं वाली देवी और उसके अलावा विंध्यवासिनी देवी, ये जो है तीनों जब एक साथ मिलती हैं तो दर्शन जो है वो संपूर्ण माना जाता है। जो वहां की विंध्यवासिनी देवी है वो लक्ष्मी जी का प्रतीक मानी जाती है, जो अष्टभुजा है वो पार्वती जी का प्रतीक मानी जाती है, माफ कीजिएगा, जो अष्टभुजा है वो देवी सरस्वती का रूप मानी जाती है, शारदा का रूप मानी जाती है, और जो काली देवी है वो माता पार्वती का रूप मानी जाती है। तो इस प्रकार से इन्हें देखते हैं। इसी प्रकार से जो अगला है वो कौन सा है, तो ये चौसठ योगिनी का टेम्पल है। ये कहाँ पे है, तो ये भेड़ा घाट एमपी वाले हिस्से में है। हालांकि इस पे मध्यकालीन जो अवगुण है वो भी दिखाई देते हैं, लेकिन फिर भी। इसके बाद पार्वती टेम्पल है, ये नचना कुठार वाला है, ये भी एमपी में है। तो दो एमपी में है, एक जो है वो यूपी में है और एक जो है वो जम्मू में, मतलब जम्मू कश्मीर वाला जो इलाका है वहां पे है। तो इस प्रकार से ये शाक्त धर्म से जुड़े हुए महत्वपूर्ण क्षेत्र है। आगे चलते हैं, कुछ और है, जैसे कामाख्या है, ये असम में है, कामरूप जो क्षेत्र है वहां पे है कामाख्या टेम्पल। इसके बाद ये जो अगला है ये कौन सा है, दक्षिणेश्वर काली टेम्पल है, ये कोलकाता में। जो कामाख्या टेम्पल है वहां पे नारी की, मतलब नारी शक्ति का जो स्वरूप है उसको दर्शाया गया है, मतलब नारी जो है वो संसार को जन्म देती है, मतलब संसार को उत्पन्न करने का काम जो है उसका है, सृजन का कार्य उसका है, इसको दर्शाने का वहां काम किया गया है। तो इस प्रकार की चीजें हैं, जाइएगा तो इन दर्शनीय स्थलों को देखिएगा, सिर्फ इस पर्पज से नहीं कि आप धर्म यात्रा पे या धार्मिक यात्रा पर जा रहे हैं, ऐतिहासिक उद्देश्य से देखेंगे तो आपको, आपको और ज्यादा आनंद आएगा। इसी क्रम में आगे चलते हैं। शैव सेक्ट जो है इसका नाम मत्त मयूर के तौर पे दिखाई देता है इन ancient इंडिया, मतलब ancient indian history में, और कहाँ पर मिलता है तो ये इंस्क्रिप्शन है चेदी डायनेस्टी का, चेदी डायनेस्टी का जो अभिलेखीय साक्ष्य है उससे प्राप्त होता है। इसके अलावा कुंभ मेला, कुंभ मेला के बारे में तो आप लोग जानते ही हैं। तो कुंभ मेला जो है ये हेल्ड होता है, यानी आयोजित होता है कहाँ पे, गोदावरी नदी के तट पे। यहाँ देखिए स्थान अलग अलग है, कुंभ जो है ना ये अलग अलग स्थानों पर आयोजित होता है, उसमें से एक प्रयागराज भी है जो कि यूपी में है। तो इसी के संदर्भ में हम देख रहे हैं यहाँ गोदावरी नदी के तट पे ही आयोजित होता है, interval of every twelve year. It, it is also held on bank of Ganga at Haridwar, Haridwar में भी आयोजित होता है। इसके बाद confluence place of Ganga and Yamuna at Prayagraj, Prayagraj में जहाँ गंगा, यमुना और सरस्वती, सरस्वती हालांकि इसमें दिखाई नहीं देती है, जो मेजर रिवर है वो गंगा और यमुना ही है, तो यहाँ पर इसका आयोजन होता है। ऑन द बैंक ऑफ, यहाँ आप देख सकते हैं, तो ये प्रयाग वाला हो गया। इसके बाद on the bank of river Kshipra, Kshipra को शिप्रा भी कहा जाता है, ये कहाँ पे है, उज्जैन में है। तो इस प्रकार से ये जो कुंभ मेला है इसका स्थान स्थान पर आयोजन होता है। The last Kumbh Mela at Nashik was held in 2015 and next will be held in 2027। मतलब इस प्रकार से ये सन दिया हुआ है। वैसे तो अर्ध कुंभ और जो कुंभ है सामान्य वो लगते ही हैं हर साल। प्रयागराज में ही देखिए यहाँ कल्पवासियों के पूरे शिविर लग जाते हैं, गंगा और यमुना का जो संगम है उसके किनारे जो रेती है उस पर पूरा तंबू बम्बू लग जाता है, पूरा मेला जैसा, मतलब एक छोटा मोटा शहर वहां डेवलप हो जाता है। तो इस प्रकार की स्थिति हर तीर्थ पर होती है, लेकिन जो 12 साल के अंतराल पर लगने वाला कुंभ है उसकी बात की जा रही है। 12 साल के अंतराल पर जिसको कि महाकुंभ का नाम दे दिया गया है उसकी बात यहाँ पर हो रही है। तो ये अलग अलग स्थानों पर आयोजित होता है। आगे चलते हैं। इसके बाद कामदेव इज, माफ, यहाँ माफ कीजिएगा, कामदेव के बारे में कहा गया है is the Hindu god of human love और डिजायर। कामदेव जो है ये प्रेम के देवता है, ये जो है ये गॉड ऑफ लव है और इसके अलावा गॉड ऑफ डिजायर भी है। मनुष्य की जो इच्छाएं होती हैं उनको कहा जाता है कामना, और कामना से बना हुआ है काम। और इनकी पत्नी का नाम रति है। इनका जो और नेम है, मतलब अदर नेम है, उसमें आप यहाँ आप देख सकते हैं अनंग है। अनंग का मतलब क्या, इनकारपोरियल। इसके बाद कंदर्प है, इसके अलावा मदन है, और भी है, मन्मथ है, इस प्रकार से। और मार शब्द भी मिलता है। पीछे आपने जब बुद्धिज्म को देखा तो वहां देखा कि गौतम बुद्ध ने मार की सेना को पराजित किया, तो वो मार कोई डेविल थोड़े ही था, कामदेव ही थे। तो कामदेव यानी कामनाओं रूपी जो ज्वार उन, ज्वार उनके मन में उठ रहा था, मतलब कामनाओं का पूरा जो तूफान उनके मनों में आ, उनके मन में आ रहा था, उसको इनलाइटमेंट के द्वारा उन्होंने दूर किया। इस प्रकार की चीजें हमें दिखाई देती हैं। तो ये चीजें हैं, इन्हें मनोज भी कहा जाता है। तो ये कुछ बातें कही गई हैं कामदेव के बारे में। और कामदेव और रति का जो इतिहास है आपने पीछे सुन रखा है कि शंकर जी ने अपना तीसरा नेत्र खोलकर कामदेव को भस्म कर दिया था। बाद में इनका भगवान कृष्ण के पुत्र के रूप में, भगवान कृष्ण और माता रुक्मिणी के पुत्र के रूप में जन्म होता है, यानी प्रद्युम्न के रूप में। ये चीजें हम देख रहे हैं। इसके बाद Medina is a city located in Hejaz Hejaz region of western Saudi Arabia. जो वेस्टर्न सऊदी अरेबिया का हिस्सा है हेजाज वाला, वहां पर मदीना नाम का एक शहर है। It is a second sanctum city of Islam religion after Mecca. Mecca के बाद ये दूसरा सबसे पवित्र स्थान है इस्लाम रिलीजन के लिए, मतलब इस्लाम धर्म के लिए। आप जानते हैं कि मोहम्मद साहब का जन्म मक्का में हुआ था और उसके बाद वो मदीना प्रस्थान कर जाते हैं और मदीना में ही अपने धर्म की सही मायने में स्थापना करते हैं। वहीं पर कुरान शरीफ की रचना होती है। इस प्रकार से उनका जो इस्लामिक राज्य है वो वहीं से बढ़ना शुरू होता है। तो मक्का के बाद, मक्का चूंकि इसलिए पवित्र है क्योंकि वहां उनका जन्म हुआ था कुरैशी कबीले में, और मदीना इसलिए फेमस है क्योंकि वहां पर उन्होंने अपनी शिक्षाओं का प्रचार प्रसार करना शुरू किया था। इसके बाद वेटिकन सिटी, यहाँ पर अलग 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 जो धर्म है उनके बारे में हम देख रहे हैं। अभी तक हमने सिर्फ हिंदू धर्म को ही केंद्र बनाया, उससे पहले बुद्धिज्म और जैनिज्म को देखा, लेकिन यहाँ पर दो लाइनें ये इस्लाम के बारे में है। और इसके बाद नीचे आप देख रहे हैं वेटिकन सिटी, ये ईसाइयों के बारे में है। तो Vatican City is a sovereign country located in Italy. ये कहाँ पर है? इटली में है। With a total area of forty four hectare. ये सबसे छोटा शहर है और इसका टोटल एरिया कितना है? चौवालीस हेक्टेयर। ये स्मॉलेस्ट है, मतलब पूरा अगर पॉपुलेशन और एरिया के मामले में देखा जाए तो बोथ जो रीजन है उसमें ये स्मॉलेस्ट के तौर पे देखा जाता है। ये शहर नहीं है बल्कि एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, यानी एक स्वतंत्र देश है। वेटिकन सिटी इसका नाम है, तो सिटी शब्द जो है ये शहर से जुड़ा हुआ होता है, लेकिन ये असल में शहर नहीं है बल्कि एक देश है। लेकिन देश के रूप में ये क्या है? छोटा सा शहर है। It is ruled by bishop, और बिशप कौन? ये रोम के बिशप हैं जो कि पोप भी कहे जाते हैं। पोप जो है ये सर्व, सर्वोच्च धर्मगुरु माने जाते हैं। ईसाई धर्म में सबसे बड़े जो धर्मगुरु हैं उनको पोप कहा जाता है। ऐसे ही दलाई लामा का स्थान होता है। अलग अलग धर्मों में सर्वोच्च धर्मगुरु स्थापित होते हैं, जैसे कि हिंदू धर्म में शंकराचार्य जो है ये सर्वोच्च धर्मगुरु माने जाते हैं। अब यहाँ पर जो पोप है इनका निवास स्थान यहीं पर होता है और इन्हीं का रूल यहाँ पर चलता है। It is also known as capital of Rome in, माफ कीजिएगा, known as capital of Roman Catholic Church. इसे रोमन कैथोलिक चर्च की कैपिटल भी कहा जाता है। ये हमने वेटिकन सिटी के बारे में देखा जो कि असल में एक सिटी नहीं है बल्कि एक कंट्री है और यहाँ पर पोप का शासन चलता है। इसके बाद पावापुरी के बारे में देखिए, is the holiest place of Jain. ये जो स्थान है ये पवित्र स्थान है जैनों के लिए, क्योंकि यहाँ पर महावीर स्वामी ने प्राण त्यागे थे। पावापुरी वही क्षेत्र है जहां पर मल्लों के राजप्रासाद में इनकी मृत्यु होती है। ये 38 किलोमीटर की दूरी पर है राजगृह से और 90 किलोमीटर की दूरी पर है पटना से। The founder of Jainism Mahavir Swami died at Pawapuri in 527 century BC. यहाँ पर ईस्वी दिया हुआ है, तो यहाँ जो बीसीई है वो किस रूप में है? 527। तो 527 ईसा पूर्व में महावीर स्वामी ने यहीं पर अपने प्राण त्यागे थे।
इसके बाद कुछ और चीजें हैं, वाराणसी के बारे में देख लीजिए। Varanasi is a holiest place for Hindu या Hindus, located in left river of Ganga river. यहाँ पर आप माफ कीजिएगा, left bank of Ganga river, जो लेफ्ट और राइट वाला कॉन्सेप्ट है ना, इसको याद रखिएगा। इससे प्रश्न बनते हैं कि कौन सा जो शहर है वो किस किनारे पर स्थित है, कौन सा लेफ्ट में है और कौन सा राइट में है। तो वाराणसी जो है ये गंगा के बाएँ किनारे पर स्थित है, यानी लेफ्ट बैंक पर सिचुएट करता है, इसको याद कीजिएगा। और इसके बाद कुछ और खास बातें यहाँ पर दिया हुआ है, इसे देखिए। This is an important centre for education and culture since ancient time. यह प्राचीन काल से ही शिक्षा और धर्म या शिक्षा और संस्कृति, धर्म को यहाँ जोड़कर नहीं देखा जा रहा है, कल्चर के रूप में उसे यहाँ बताया गया है। तो एजुकेशन और कल्चर दोनों के रूप में ये महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है प्राचीन काल से ही। प्राचीन काल में वैदिक शिक्षा का और वर्तमान में जो आधुनिक शिक्षा है उसका केंद्र है। कैसे केंद्र है ये आप जानते ही हैं। इसके बाद पोईगई और इसके अलावा, अ, पूडम और इसके अलावा तिरुमगाई, ये सब क्या है? ये अलवार संत है। While Tirugyan was not an Alvar sant, जबकि जो तिरुज्ञान है ये अलवार साधुओं में शामिल नहीं है, मतलब ये बाहर वाले हैं। कौन है ये आप बताइएगा। इसके बाद कुछ और चीजें यहाँ पर कही गई हैं। अर्धनारीश्वर, यह शब्द इस्तेमाल किया गया है। Ardhanarishvara is a composite, composite androgynous form of the god, Hindu god Shiv and his consort Parvati. यहाँ पर जो अर्धनारीश्वर रूप है या पोस्चर है, इसमें क्या है, भगवान शिव और माता पार्वती दोनों का आपस में फ्यूजन है, मिक्सचर है। मतलब एक पूरा शरीर दर्शाया गया है जिसमें कि आधा धड़ जो है वो भगवान शिव का है और आधा जो शरीर है वो माता पार्वती का है, यानी आधे पुरुष और आधे ईश्वर, आधी जो है शक्ति यानी नारी। तो अर्धनारीश्वर मतलब आधे जो है वो ईश्वर, ईश्वर का मतलब क्या, यहाँ पर पुरुष से, पुरुष शब्द से तात्पर्य है और नारी मतलब महिला। तो ये आधे स्त्री और आधे पुरुष हैं। इसमें आधे जो पुरुष हैं वो कौन है, महादेव हैं, और आधी जो स्त्री है वो माता पार्वती है, इसे हमने देखा। इसके बाद Ardhanarishvara is a depicted as half male and half female, वही चीज है। स्प्लिट, स्प्लिट एट मिडिल, और ये क्या है, बीच से आपस में स्प्लिट हो गए हैं यानी जुड़ गए हैं। The right half is usually for the male Shiv. यहाँ पर ये कहा गया है कि जो राइट वाला पोर्शन है वो किसका है, ये भगवान शिव का है यानी पुरुष का है, और जो आधा लेफ्ट वाला पोर्शन है वो माता पार्वती का है, इसके बारे में कहा गया है। और भी इसमें है इलस्ट्रेटिंग हिज ट्रेडिशनल एट्रीब्यूट्स, मतलब इसमें जो इसके माध्यम से संदेश दिया जाना है उसके संबंध में कहा जा रहा है। Ardhanarishvara represent the synthesis of masculine and feminine energies of the universe and illustrate how Shakti, the female principle of God, is inseparable from Shiv, the male principle of God. मतलब यहाँ पर जो स्त्री और पुरुष है दोनों के बीच में बैलेंस क्रिएट करने का प्रयास किया गया है।
मतलब यहाँ पर महिलाओं को भी पुरुषों के बराबर हिस्सा दिया गया है, यानी आधे आधे का दोनों को दर्जा दिया गया है। और ब्रह्मांड में ये दोनों ही जो प्रजाति के जीव हैं, इनके बीच में संतुलन स्थापित करने का यहाँ प्रयास किया गया है, जिसे कि आप देख रहे हैं। मतलब यहाँ ये कहा, कहने का प्रयास किया गया है कि जो फीमेल स्ट्रक्चर है गॉड के द्वारा बनाया हुआ, वो मेल स्ट्रक्चर से किसी भी प्रकार से इनसेपरेबल नहीं है, मतलब अभाज्य नहीं है, और ठीक वही चीज मेल के साथ भी लागू होती है। इसे हम देखते हैं, अब आगे चलते हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ जैन काउंसिल को देख लीजिए, जो जैन संगीतियां हुई हैं वो कितनी हुई हैं, इनकी संख्या टोटल दो है। और उससे पहले यहाँ ऊपर दो तीन लाइन है, इसको देख लीजिए। Shankaracharya is the oldest among all of the Vedanta Acharya. जितने भी वेदांत दर्शन को देने वाले आचार्य हुए हैं उसमें शंकराचार्य सबसे प्राचीन है। Who establishes Vedanta cult by writing the gloss on Brahmasutra. ब्रह्म, यहाँ पे जो ब्रह्मसूत्र है उसके आधार पे इसका जो रिटिंग है वो यहाँ दिखाया जाता है। अब इसके बाद जो जैन काउंसिल है, कुल मिलाकर शंकराचार्य सबसे आदि हैं, इसीलिए उन्हें आदि शंकराचार्य कहा जाता है। आदि मतलब होता है पुराना। तो जितने वैदिक दर्शन या वेदांत दर्शन को मानने वाले आचार्य हैं उनमें ये सबसे पुराने हैं और इन्हें ही सर्वोच्च धर्म गुरु की संज्ञा प्राप्त है। फर्स्ट काउंसिल जो जैन काउंसिल में होती है ये हेल्ड होती है पाटलिपुत्र में, और कब होती है तो थर्ड सेंचुरी बीसी में। और इस समय जो प्रेसिडेंट रहते हैं वो स्थूल, माफ कीजिएगा, स्थूल भद्र रहते हैं। यहाँ पर स्थूल बाहु दिया हुआ है तो स्थूल बाहु नहीं होगा, स्थूल भद्र होगा। और इसके बाद जो सेकेंड काउंसिल होती है वो होती है वल्लभी में। वल्लभी कहाँ पे है? गुजरात में है। और इसका जो समय है वो है 512 सी। इससे पहले आपने देखा ये थर्ड वाली, थर्ड सेंचुरी बीसीई की बात है। और इसके जो प्रेसिडेंट रहते हैं वो देवर्धिगण रहते हैं। और इसमें 12 अंगों को कंपाइल किया जाता है, यानी 12 अंगों का compilation करने का काम यहाँ पर किया जाता है, जो कि जैन टेक्स्ट से जुड़े हुए हैं। यहाँ तक हमने जैन काउंसिल को देखा और जैन धर्म पर पर्याप्त चर्चा पीछे ही हो चुकी है। यहाँ तक जो शैव, भागवत, जैन और बौद्ध धर्म है इस पर चर्चा हो गई है। इसके बाद जो अगला वीडियो लेक्चर होगा उसमें हम छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में जो भारत, भारत की यानी हमारे देश की पॉलिटिकल कंडीशन थी, उस समय किस प्रकार के राज्य हुए, कौन-कौन से किंग हुए, कौन-कौन से किंगडम हुए, इन सबको देखेंगे। लेकिन इस वीडियो लेक्चर में इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार।